तो आज पूरी दुनिया में कोरोना के करीब 36,87,000 केस सामने आ चुके हैं, जिसमें 2.5 लाख लोगों की मौत हो चुकी है। और अगर भारत में देखें तो 47,721 मामले आ गए हैं और 1597 लोगों की मौत हो चुकी है। दिन भर दिन ये मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। Lockdown से पहले भारत में कुल 20 से 25 लोगों की मौत हुई थी और अब आप आंकड़े देख लीजिए। अगर अब हमने इस नाजुक स्थिति में Lockdown का पालन नहीं करा तो इसका परिणाम हमारे लिए घातक साबित हो सकता है। तो 5 मई से दिल्ली में कई जगह शराब के ठेके खोल दिए गए हैं और आज हरियाणा में भी। Lockdown की वजह से अर्थव्यवस्था में भारी गिरावट आने की वजह से ये कदम उठाना पड़ा। तो आइए जानते हैं कि शराब की दुकानें खोलने से सरकार को कितने रुपयों का फायदा हुआ है। तो दोस्तों वीडियो को पूरे एंड तक देखना। तो दोस्तों बने रहे मेरे साथ। सो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Shobhit Goswami और आप देख रहे हैं our mysterious universe channel. Lockdown की वजह से करीब 43 दिनों तक शराब के ठेके बंद रहे थे, जिसकी वजह से दिल्ली सरकार को 645 करोड़ रुपए तक का नुकसान हुआ था। दिल्ली सरकार की कमाई का 14% सिर्फ शराब से ही आता है। कर्नाटका में भी सिर्फ एक दिन की कमाई 45 करोड़ तक पहुंच गई थी, जहां 3.9 लाख लीटर बियर और 8.5 लाख लीटर शराब बिक चुकी है। यूपी सरकार की माने तो सिर्फ 9 घंटे में 100 करोड़ रुपए तक का फायदा सिर्फ शराब के ठेके खुलने से ही हुआ है। आज यानी 6 मई को हरियाणा में भी कई स्टेट्स में Liquor shops खोल दी गई है। इस तरीके से देखा जाए तो भारत के हर राज्यों में शराब की दुकानें खुल जाएंगी। सिर्फ एक दिन में ही कई हजारों की तादाद में लोग शराब लेने के लिए इकट्ठा हो गए हैं। मतलब Social distancing की एक तरीके से धज्जियां उड़ा दी है। जिस चीज को सरकार बार बार मना कर रही है वो ही चीज कल भारी पैमाने पर हो चुकी है और आगे भी होती रहेगी अगर इसी तरीके से Liquor shops खुलती रही तो। इस घोर कलयुग में एक ऐसा भी समय आ चुका है जहां मंदिर खोलने की अनुमति तो नहीं है, लेकिन शराब के ठेके खोलने की अनुमति जरूर है। आखिरी में देखा जाए तो इससे अर्थव्यवस्था में सुधार जरूर आएगा, लेकिन क्या ये रास्ता अपनाना ठीक होगा? शराब की दुकानें आखिरी में सरकार को ही एक मोटी रकम कमा कर देगी, लेकिन ये हमारी संस्कृति को भी तो बिगाड़ रही है। तो आपको क्या लगता है, क्या शराब के ठेके खोलना इस गंभीर स्थिति में सही होगा या नहीं? ऐसी महामारी के वक्त हम सबको सरकार की बात मान लेनी चाहिए, क्योंकि जरा सी भी लापरवाही पूरे देश के लिए घातक साबित हो सकती है। कोरोना वायरस कोई मजाक नहीं है। अगर हमारे देश ने भी इटली की तरह इसे एक मजाक ले लिया तो आप सोच भी नहीं सकते कि इंडिया कितना पीछे चला जाएगा। तो आज की वीडियो में हमने सबसे पहले तो कोरोना वायरस से संक्रमित और कितने लोग मृत हैं उसके बारे में जाना, उसके आंकड़ों के बारे में जाना। फिर हमने जाना कि दिल्ली सरकार की कमाई 14% सिर्फ शराब के ठेकों से ही होती है। फिर लास्ट में हमने बात करी कि कितने कितने राज्यों में शराब के ठेके खुल गए और कितने करोड़ों का सरकार को फायदा हुआ है। इससे अर्थव्यवस्था में भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट आई है। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक ज़रूर कर देना। तो बस शुक्रिया दोस्तों, thank you.